आखिरकार लंबे इंतजार के बाद पवन सिंह ने अपना होली का पहला गाना रिलीज कर दिया है और गाना सुनकर इतना शानदार लगता है कि दर्शकों के सारे इंतजार की भरपाई इस गाने ने कर दी है। पवन सिंह का होली का पहला गाना कब आएगा, ये सवाल पिछले 20-25 दिन से भोजपुरी दर्शकों में सबसे चर्चा का विषय था। जब से Khesari ने होली का अपना पहला गाना रिलीज किया था, तब से ही फैंस पवन सिंह के गाने का इंतजार कर रहे थे। यह इंतजार लंबा होता गया। एक एक करके Khesari ने कुल नौ गाने रिलीज कर दिए और पवन सिंह के तरफ से एक भी गाना नहीं आया। लेकिन आज 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे के दिन पवन सिंह का पहला गाना आता है। गाना शुरू होता है तो उसके पहले सेकंड से ही जो म्यूजिक सुनाई पड़ता है वह Khesari के नौ गानों पर भारी पड़ जाता है। पवन का गाना आज सुबह वेव म्यूजिक के यूट्यूब चैनल से रिलीज हुआ और इस पर दर्शकों का रिस्पांस शानदार दिख रहा है और ऐसा रिस्पांस की उम्मीद भी थी क्योंकि गाना है भी बेहद शानदार। अब पहले पवन सिंह ने बताया था कि 14 फरवरी को उनका एक लव सॉन्ग आएगा। जब वो यूपी के सिद्धार्थनगर महोत्सव में थे तो उन्होंने ऐलान किया था कि 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे के दिन टी सीरीज से मेरा एक लव सॉन्ग आएगा। लेकिन दो दिन पहले वेव म्यूजिक का पोस्टर आता है और तब पता चलता है कि पवन सिंह का होली का गाना 14 तारीख को रिलीज होगा। इसके पहले अलग अलग जानकारी आ रही थी। पहले एक डीआरएस म्यूजिक का पोस्टर आया था तो कोई ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन के बारे में बता रहा था और लेकिन सारी चर्चाओं से अलग वेव म्यूजिक से पवन सिंह का पहला होली का गीत आ चुका है। अब यह गाना कैसा है, गाने में क्या खास बात है, विस्तार से इस गाने का रिव्यू वीडियो में आगे करेंगे। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। पवन सिंह का होली का पहला गाना आज सुबह वेव म्यूजिक के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से आया है और दो घंटे में गाने पर करीब तीन लाख बीस हजार के करीब व्यूज देख रहे हैं। गाने पर नब्बे हजार से अधिक लाइक और तीस हजार के करीब कमेंट्स भी दिख रहे हैं। यानी कुल मिलाकर इस गाने पर दर्शकों का अच्छा खासा रिस्पॉन्स देखने को मिला है। हालांकि इस गाने का अच्छा प्रमोशन नहीं हो पाया है क्योंकि पवन सिंह का गाना किस चैनल से आएगा और कौन सा गाना पहले आएगा, इस चीज़ को लेकर बहुत सारा कंफ्यूजन था। पवन के पहले होली गीत को लेकर अलग अलग खबर आ रही थी, अलग अलग पोस्टर रिलीज हो रहे थे। एक पोस्टर डीआरएस म्यूजिक से आया और लगा कि जल्द ही एक गाना रिलीज होगा। तो कुछ चैनलों ने बताया कि पहले ग्लोबल म्यूजिक चैनल से गाना आएगा। बीच में पवन सिंह ने कह दिया कि चौदह तारीख को उनका एक लव सॉन्ग आएगा। इतने सारे अलग अलग चर्चाओं के बीच पवन सिंह का यह होली गीत अचानक से वेव म्यूजिक पर आया, जिसका पोस्टर एक दो दिन पहले ही रिलीज हुआ और तुरंत गाना भी रिलीज हो गया। अब इस चीज़ से फैंस की शिकायत भी थी, वो नाराज थे कि कम से कम गाने का अच्छा से प्रमोशन तो कर देते, गाना कब आएगा कहाँ से आएगा इसकी स्पष्ट जानकारी तो दे देते। बहरहाल आप गाने की तरफ लौटे तो पवन का यह गाना उन्हीं का पुराना गाना हमहू जवान बानी तुहू जवान मजा लूटा गाने के म्यूजिक पर बना है। और जैसे ही गाना शुरू होता है पहले सेकंड से ही जो म्यूजिक का एक माहौल बनता है सुनकर एकदम मजा आ जाता है। गाने के म्यूजिक डायरेक्टर है प्रियांशु सिंह, उन्होंने म्यूजिक में ठीक ठाक काम किया है। हालांकि उन्हें कुछ ज़्यादा करने की जरूरत नहीं पड़ी है क्योंकि जिस गाने के म्यूजिक पर यह गाना बना है वो म्यूजिक पहले से ही हिट है। गाने का लिरिक्स साफ सुथरा है, इसे ज़बरदस्ती अश्लील और द्विअर्थी बनाने की कोशिश नहीं की गई है। इसके लिरिक्स को लिखा है आशुतोष तिवारी ने और आशुतोष भोजपुरी में काफ़ी अच्छा काम करने वाले लिरिक्स राइटर्स में से एक हैं। उन्होंने कई साफ सुथरे हिट गाने दिए हैं, जिसमें से एक गाना हरी हरी ओढ़नी है जो पूरे विश्व में नंबर वन पर ट्रेंड कर रहा था। और इस होली के गाने में भी आशुतोष का काम बेहद शानदार है।
अब हम बात करते हैं वीडियो की, तो वीडियो इस गाने का बेस्ट पार्ट है। वीडियो इतना शानदार है कि एक पल भी गाने से ध्यान नहीं हटता है। वह pawan singh की ज़बरदस्त वाली एंट्री हो, उनका शानदार लुक हो, हीरोइन का ज़बरदस्त लुक हो, साथ ही गाने का जो शूटिंग लोकेशन है उस पर भी अच्छा खासा खर्च हुआ है और इस गाने का सेट बेहद शानदार और आकर्षक दिख रहा है। गाने में भरपूर बैकग्राउंड डांसर भी दिख रहे हैं। इसमें रंगों के साथ गजब का एक्सपेरिमेंट किया गया है, यानी इसका स्क्रीन प्ले बेहद शानदार और खास है। वीडियो को डायरेक्ट किया है पवन पाल ने और पवन पाल का काम बेहद शानदार है। इस गाने की वीडियो को उन्होंने बॉलीवुड के गाने के लेवल का बना दिया है। अब गायकी की बात करें तो इसमें शुरुआत से ही शिल्पी राज जैसी आवाज़ सुनाई पड़ती है, लेकिन असल में यह आवाज़ शिवानी सिंह की है, जो पवन के पिछले वाले गाने धन हो सब धन में भी गा चुकी है। शिवानी वही लड़की है जिसका स्कूल में माइक में गाते हुए एक वीडियो वायरल हुआ था, गाना था कर्जा न कबो माई बाबू के भराई हो, और वहीं शिवानी अब स्टार बन गई है और pawan singh के साथ उसका लगातार गाना आ रहा है। और pawan singh की क्या ही बात की जाए, उनका आवाज़ तो शानदार है ही। कुल मिलाकर गाने का ऑडियो वीडियो सब शानदार है और pawan singh ने होली की शुरुआत काफ़ी अच्छी की है। आप भी गाने को सुनिए, आपको बेहद अच्छा लगेगा। और हमारा रिव्यू कैसा लगा कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे। धन्यवाद।